So hey guys welcome back to our YouTube channel the gp zone. So guys आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं bihar polytechnic 2022 में कितना rank आने पर civil branch मिलेगा top 5 college में। सो गाइज हम top 5 college में इस वीडियो में बात करेंगे civil branch कितना rank आने पर मिलेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे top 5 college में कितना rank आने पे इलेक्ट्रिकल और then उसके बाद मैकेनिकल पे वीडियो बनाएंगे। सो, आप लोग हमारे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो हम आपके लिए बनाते रहें और आप इसके अनुसार अपना काउंसलिंग कर लें। ठीक है गाइज, तो चलिए हम लेकर चलते हैं आपको सबसे पहले पीडीएफ पे और वहाँ पे दिखाते हैं कितना rank पे मिलेगा। ठीक है guys, so let's see guys, हम लोग आ चुके हैं अपने पीडीएफ पे। सो, सबसे एक नंबर पे आता है आप लोग का एनजीपी patna 13, जो कि पटना में ये कॉलेज है और ये सबसे टॉप रेटिंग पे ये कॉलेज अभी है, सबसे नंबर वन पे अभी चल रहा है न्यू गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक patna 13। ठीक है, तो इसमें हम बात करेंगे कि civil branch कितना rank आने पे मिल जाएगा। ओके गाइस, civil branch की बात करेंगे। सो, सबसे पहले यहाँ पे हम आपको बता दें कि ये देखिए ये कैटेगरी नेम है, कैटेगरी, और ये U R opening rank, U R closing rank और ये कैटेगरी ओपनिंग rank और कैटेगरी क्लोजिंग rank. ठीक है, सो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे बी सी, बी सी के लिए। बीसी कैटेगरी का जिनका ओपन rank मतलब कि यूआर rank सत्तावन से लेकर 80 तक था और जिनका सत्तावन से लेकर 80 तक था उनका कैटेगरी में rank आपका 28 से 42 तक था, उनका civil branch मिल चुका है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक patna 13 में। Okay guys, okay guys, BC के बाद हम बात करते हैं आपका डीक्यू का। डीक्यू जो कि आपका डिसेबल कोटा हो गया। डिसेबल कोटा में जिनका अप्रॉक्सीमेटली साढ़े छः सौ से लेके साढ़े चार हज़ार के बीच और उनका कैटेगरी इतना था, उनको मिल गया है। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं ईबीसी का। ईबीसी में गाइज इक्यावन से लेकर और एक सौ बयालीस तक, मतलब कि जिनका यूआर rank इक्यावन से लेकर एक सौ बयालीस होगा और उनको कैटेगरी में था ग्यारह से लेकर बत्तीस तक, उनको मिल गया है patna 13 में civil branch. उसके बाद ईडब्ल्यूएस का बात करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम ईडब्ल्यूएस का बात कर लेते हैं। ये दोनों ई यू आर और ई ई बी सी ऐसे ही है। ईडब्ल्यूएस का बात कर लेते हैं। अप्रॉक्सली मान के चलिए सत्तर से लेकर जिनका एक सौ अठारह, ई सॉरी ई डब्ल्यू एस में सड़सठ से लेकर एक सौ अठारह होगा यूआर rank और उनका दस से लेकर उन्नीस तक होगा, उनको patna 13 में civil branch मिल गया। आरसीजी जो कि गर्ल्स के लिए, गर्ल्स को एक सौ से लेकर डेढ़ सौ के अप्रॉक्स जिनका यूआर rank था और तीन से लेकर सात तक जिनका कैटेगरी rank था उनको मिला है civil branch. उसके बाद एससी का बात कर लेते हैं। एससी में आपका तीन नाइन्टी के अप्रॉक्स मान के चलिए एट्टी सिक्स है और एट्टी सिक्स से लेकर तीन सौ चौरासी के बीच, और उनका कैटेगरी आरसीजी में जो की रैंक होगा उनका पाँच से लेकर सोलह तक रैंक है, उतना में मिल गया उन लोग को आपका patna 13 में civil branch. उसके बाद हम आगे बात कर लेते हैं एस एम क्यू है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप एस एम क्यू है। एस एम क्यू में आपका जिनका एक सौ नवासी से लेकर एक सौ नवासी और एक से लेकर एक you are rank उनको मिला है patna 13 में civil branch. उसके बाद एस टी का बात कर ले, एस टी में दो सौ चौरासी से लेकर दो सौ अस्सी से लेकर दो सौ अस्सी, मतलब दो सौ अस्सी के अप्रॉक्स वहाँ पे रैंक उठाया है you are में। और उसके बाद आपका दो से लेकर दो जितना रैंक था कैटेगरी में उनको मिल गया। और ओवरऑल विदाउट एनी कोई कैटेगरी रैंक जिनका दो से लेकर चौवालीस से युवा रैंक में और दो से लेकर चौवालीस, मतलब कि दो से लेकर चौवालीस तक जिनका ओपनिंग रैंक था you are, उनको मिल गया है patna 13 में civil branch. ठीक है, I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। ठीक है, और ये सबसे पहले बात हम बता दें कि ये फर्स्ट राउंड का है, ओनली ये फर्स्ट राउंड का, अभी सेकंड राउंड आना बाकी था। ठीक है, सेकेंड राउंड में और इससे भी ज़्यादा रैंक वाले को मिला होगा। ठीक है, सो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलेज का जो कि patna 7 है। सो चलिए patna 7 पे चलते हैं। सो, हम लोग आ चुके हैं patna 7 में। patna 7 में बीसी कैटेगरी का बात करें तो बीसी में 180 से लेकर 190 तक जिनका था और 92 से लेकर संतानवे तक जिनका कैटेगरी था उनको मिल चुका है। और patna 7 में आपका civil branch. उसके बाद डी क्यू का बात करें, डी क्यू जो कि डिसेबल कोटा, उनको देख सकते हैं आप, इतना ज़्यादा रैंक पर भी मिल गया है। ठीक है, उसके बाद ई बी सी का बात करें, ई बी सी में एक सौ सड़सठ से लेकर 255 तक जिनका रैंक था युवा रैंक, और उसके बाद 43 से लेकर 69 तक जिनका था उनको मिल चुका है। ईबीसी के बाद हम बात कर ले आपका ईडब्ल्यूएस का। ईडब्ल्यूएस में आपका 200 से लेकर अस्सी और 80 से लेकर सॉरी 28 से लेकर 40 तक, मतलब कि 28 से लेकर 40 तक। ठीक है गाइस, उनको मिल चुका है civil branch patna 7 में, जो कि उनका युवा रैंक में आपका 200 से लेकर 314, मतलब कि अप्रॉक्सली हंड्रेड सौ जिनका युवा रैंक उनको मिल चुका है। ठीक है, 28 से लेकर। उसके बाद हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं आरसीजी। आरसीजी जो कि गर्ल्स के लिए उनका दो सौ सड़सठ से लेकर 344 के बीच जिनका युवा रैंक था और उनको कैटेगरी में रैंक था 20 से लेकर 26 तक, उनको मिल चुका है आपका patna 7 में civil branch. और उसके बाद एससी कैटेगरी का बात करें तो एससी में जिनका चार सौ छिहत्तर से लेकर नौ सौ छियासठ रैंक था और उनको 20 से लेकर सैंतालीस कैटेगरी रैंक था उनको मिल चुका है, ठीक है। उसके बाद हम आपको बात कर ले युवा रैंक का। युवा रैंक में आपका 20 से लेकर एक सौ छियासठ और उसके बाद से इसमें भी एक से लेकर बीस से लेकर एक सौ छियासठ, मतलब युवा रैंक में कोई कैटेगरी नहीं लगता है, उसलिए आपका इतना पे ही गया है, मतलब कि यूआर में 20 से लेके एक सौ छियासठ तक था जिनका मिल चुका है। ओके गाइस, I hope कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा मेरा पूरा बात। कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट कॉलेज पे हम बात कर ले जो कि टॉप थ्री पे आता है कॉलेज, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज पे। नेक्स्ट कॉलेज जो कि है आपका मुजफ्फरपुर है, ठीक है। मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर में सिविल का बात कर ले तो बीसी कैटेगरी के लिए जिनका तीन सौ पैंसठ से लेकर तीन सौ उनचालीस के बीच और एक सौ अस्सी से लेकर दो सौ अठारह के बीच जिनका रैंक था उनको मिल चुका है civil branch जीपी मुजफ्फरपुर में। उसके बाद आपका डीक्यू का बात कर ले तो डीक्यू में इतना ज़्यादा रैंक पर भी मिल चुका है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद मेन कैटेगरी का हम बात कर लेते हैं, ठीक है, ईबीसी का, ईबीसी का बात कर ले तो तीन सौ अठहत्तर से लेकर पाँच सौ सत्ताईस के बीच और उनका कैटेगरी रैंक एक सौ दस से लेकर एक सौ तिरपन के बीच जिनका था उनको मिल चुका है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस का। ईडब्ल्यूएस में जिनका युवा रैंक में आपका चार सौ सात से लेकर सात सौ संतानवे के बीच। Okay one second guys, so I am so sorry guys, थोड़ा नॉइज आ रहा था, चलिए अब ठीक हो गया होगा आई होप. तो हम लोग बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस का। ईडब्ल्यूएस में जिनका आपका युवा रैंक चार सौ सात से लेकर सात सौ संतानवे के बीच था और उनका कैटेगरी रैंक उनचास से लेकर इक्यासी के बीच था, उनको मिल चुका है पट मुजफ्फरपुर में civil branch. और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आरसीजी की, जो कि गर्ल्स के लिए, गर्ल्स में जिनका युवा रैंक छः सौ उनहत्तर से लेकर ये छः सौ नवासी के बीच और आरसीजी में आपका उनचास से लेकर चौवन के बीच जिनका रैंक था उनको मिल चुका है मुजफ्फरपुर में आपका civil branch. और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एससी कैटेगरी वालों का। एससी कैटेगरी में जिनका तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ तिरसठ से लेकर उसके बाद एक हज़ार पाँच सौ चौंसठ के बीच जिनका युवा रैंक और उसके बाद पंद्रह से लेकर संतानवे के बीच, पंद्रह से लेकर संतानवे के बीच जिनका कैटेगरी रैंक था उनको मिल चुका है। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं एसटी कैटेगरी वालों का। एसटी कैटेगरी जो कि यहाँ है, एसटी कैटेगरी में तीन सौ इक्यानवे से लेकर तीन सौ इक्यानवे के बीच और चार से लेकर चार के बीच जिनका कैटेगरी रैंक था उनको मिल चुका है, ठीक है। और ओवरऑल हम बात कर लेते हैं यूआर का। यूआर में जिनका कोई भी नहीं लगता है, जो कि कोई भी सारे कैटेगरी के स्टूडेंट आ जाते हैं इसमें, ठीक है, तो उनका 89 से लेकर 343 के बीच और कैटेगरी में यहाँ पे नहीं लगता है तो इतना पर देख लीजिएगा, नवासी से लेकर तीन सौ तैंतालीस के बीच जिनका category rank sorry UR rank है उनको मिल चुका है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट कॉलेज का हम बात कर लेते हैं, चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज पे अपना, जो कि नेक्स्ट कॉलेज है आपका नेक्स्ट कॉलेज आपका जीपी भागलपुर है, ठीक है। चलिए जीपी भागलपुर पे चलते हैं ना। अब हम लोग आ चुके हैं जीपी भागलपुर पे, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बीसी कैटेगरी के में। जी, जी, जीपी भागलपुर में आपका बीसी कैटेगरी में जिनका यूआर रैंक 526 से लेकर 606 था और उनका कैटेगरी में रैंक आपका दो सौ चौवन से लेकर दो सौ छियानवे के बीच था, उनको मिल चुका है। डीक्यू मतलब डिसेबल कोटा बार बार हम बोल रहे हैं, उनका देख लीजिए इतना से छब्बीस हज़ार पाँच छब्बीस हज़ार सॉरी दो हज़ार छः सौ छप्पन से लेकर पाँच हज़ार नौ सौ पंचानवे के बीच जिनका था युवा रैंक और उनका कैटेगरी में रैंक था छः सौ लेके पंद्रह के बीच, तो उनको मिल चुका है। ईबीसी का बात कर ले हम यहाँ पे, ईबीसी में जिनका पाँच सौ छियासठ से लेकर सात सौ पचपन के बीच युवा रैंक और उनका एक सौ चौंसठ से लेकर दो सौ नौ के बीच कैटेगरी रैंक जिनका था उनको मिल चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस का। ईडब्ल्यूएस में जिनका युवा रैंक आपका पाँच सौ उनसठ से लेकर एक हज़ार पाँच सौ उन्नीस के बीच और उनका कैटेगरी रैंक छियानवे से लेकर तैंतीस के बीच जिनका था उनको जीपी भागलपुर में आपका इलेक्ट्रिक सॉरी civil branch मिल चुका है। आरसीजी का बात कर लेते हैं जो कि गर्ल्स का है, तो आरसीजी में सात सौ इकहत्तर से लेकर नौ सौ अट्ठाईस के बीच और उनका कैटेगरी रैंक छः सौ सॉरी तिरसठ से लेकर इक्यासी के बीच जिनका था उनको मिल चुका है। एक नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एससी कैटेगरी का। एससी कैटेगरी में जिनका 803 से लेकर एक हज़ार छः सौ अंठानवे के बीच जिनका युवा रैंक था और उनका कैटेगरी रैंक इकतालीस से लेकर सौ के बीच था उनको मिल चुका है जीपी भागलपुर में आपका civil branch. Okay guys, I hope कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे युवा रैंक का। युवा रैंक में जिनका इसमें विदाउट कैटेगरी का होता है सैंतीस से लेकर 525 के बीच जिनका होगा उनको मिल गया होगा, ठीक है। वीडियो थोड़ा फास्ट बना रहे हैं ताकि बहुत ज़्यादा आपका टाइम लॉस ना हो, जल्दी जल्दी इन्फॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड कर सके। आई होप कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट हम top 5 college पे चलते हैं जो कि जीपी सहरसा है। ओके गाइस, तो आ चुके हैं हम लोग जीपी सहरसा पे, तो थोड़ा जूम इन कर लेते हैं। चलिए यहाँ तक ठीक है, यहाँ से देखिए आप लोग जीपी सहरसा यहाँ से स्टार्ट है। ओके, और इसमें हम बात कर लेते हैं बीसी कैटेगरी का। बीसी कैटेगरी में जीपी सहरसा में जो कि civil branch आपका 1130, मतलब कि 1130 युवा रैंक या स्टार्टिंग से लेके 1608 जिनका युवा रैंक था और उनका कैटेगरी में बीसी में रैंक था आपका पाँच सौ इकसठ से लेके सात सौ सतहत्तर के बीच जिनका रैंक था उनको मिल चुका है। और डीक्यू में बात कर ले तो डीक्यू में एक हज़ार सॉरी अठारह सौ बत्तीस से लेकर पैंतालीस हज़ार दो सौ चौबीस के बीच और उनका कैटेगरी रैंक चौंसठ से लेकर एक सौ सतहत्तर के बीच जिनका था उनको मिल चुका है। डीक्यू में बहुत कम।
भी रैंक पे आपका एडमिशन हो जाता है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं ईबीसी का। ईबीसी में एक हज़ार आपका बारह सौ तीन से लेकर दो हज़ार छः के बीच जिनका कैटेगरी रैंक सॉरी ईबीसी में युवा रैंक था उनको मिल चुका है। और इन, इनमें बात कर लेते हैं हम पाँच सौ तिरपन से लेके छः सौ पच्चीस के बीच, ठीक है, ठीक है, आप लोग को समझ में आ रहा होगा आई थिंक. तो हम लोग ईबीसी का बात कर रहे थे। ईबीसी में बारह सौ लेके तीन, बारह सौ तीन से लेके दो हज़ार छः के बीच जिनका युवा रैंक था और उनका तीन सौ तिरपन से लेके छः सौ पच्चीस के बीच जिनका कैटेगरी रैंक था उनको मिल चुका है, ठीक है गाइस। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस का। ई डब्ल्यू एस जो कि जनरल वालों को लगता है कैटेगरी, और उनका युवा रैंक जनरल में मतलब कि जिनका ई डब्ल्यू एस में युवा रैंक दो हज़ार उनचालीस से लेके तीन हज़ार आठ सौ अड़तालीस तक जिनका था, और उनमें कैटेगरी में ई डब्ल्यू एस में जिनका ए, उनका एक सौ इक्यानवे से लेके तीन सौ उनचास के बीच था उनको मिल चुका है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आरसीजी का। आरसीजी में एक हज़ार आठ सौ पैंतालीस से लेकर दो हज़ार दो सौ सत्ताईस युवा रैंक और उनका कैटेगरी आरसीजी में जिनका उनका रैंक था आपको दो सौ तीन से लेके दो सौ बावन तक उनको मिल चुका है। और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एसी में। एसी में आपका दो हज़ार चार सौ पैंतालीस से लेकर के बीच जिनका युवा रैंक था और उनका एसी में कैटेगरी रैंक था आपका एक सौ चौहत्तर से लेके पाँच सौ तिरपन के बीच उनको मिल चुका है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एसटी का। एसटी कोटा में आपको चार हज़ार पाँच सौ अठारह से लेकर चार हज़ार पाँच सौ अठारह मतलब कि चार हज़ार पाँच सौ अठारह युवा रैंक जिनका होगा उनको मिल चुका है हम्म, आप लोग को civil branch सहरसा में, ठीक है गाइस। उसके बाद हम बात कर लेते हैं यूआर रैंक का। यूआर में कोई भी कैटेगरी नहीं लगता है, I hope कि आप लोग भी जानते हो। उनका यूआर में जिनका एक सौ छब्बीस से लेकर और ग्यारह सौ तेईस मतलब कि एक हज़ार एक सौ तेईस जिनका था यूआर में उनको मिल चुका है। यूआर में सारे स्टूडेंट आ जाते हैं। Okay guys, so I hope कि आप लोग को वीडियो ये अच्छा लगा होगा, कुछ हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। सो नेक्स्ट हम वीडियो हम आपको बनाने बनाने वाले हैं आपका इलेक्ट्रिकल ब्रांच से लेकर। सो आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोग को प्रोवाइड कराते कराते रहें। और उसके बाद आप लोग को बहुत हेल्पफुल वीडियो हम बनाने वाले हैं आप लोग को इन फ्यूचर में। सो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़, आपसे निवेदन है। और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। I hope कि आप सबको अच्छा से समझ में आ, आ गया होगा। Thank you so much.